हेलो एवरीवन वल्कम बैक तो मैं चैनल आज मैं आ गई हूँ फिर से एक न्यू पिका कार्ड रीडिंग के साथ गाइस कैसे आप सब आई होब कि आप सभी अच्छे हैं खुश है और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे हैं आज मैं आप सभी के लिए एक रीडिंग करने की जरुरत है मतलब जो भी गाइडिंस आएगी इस रीडिंग में आपके लिए मैं आपको सब कुछ बताऊंगे ठीक है तो नेक्स्ट वीक पूरा वीक कैसा रहेगा आपकी लाइफ के लिए मैं यहाँ पर आपके लिए प्रेडिक्शन करने वाले हूँ ठीक है तो पाइल चाहरे हो यहाँ पर 25 अजो बेटियोटिव्य देडिक्शन कर रहे है तो अगर अप इस वाले काड़ से अट्राक्ट हो रहे हैं तो आप 109 की लिए पर 900 के लिए और यहाँ पर यहाँ पर मैंने ऑनिंट अंस परड़े है और 9 अज और आप यहाँ पर čुल प्रषपारिट् select करो ठीक है then मैं आपको आपके रीडिंग पर मिलोंगी रीडिंग को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दू जैनरल है रीडिंग तो हो सकता है resonate करें हो सकता है ना करें तो जो भी पार्ट आपके साथ resonate करता है आप उसको रखिये बाकी को आप इग्नॉर कीज़े चिक है टाइमलेस भी है ये रेडिंग जब भी आपका मन करेगा आपको देखना है आपका आने वाला वी कैसा होगा तो ये रेडिंग आपके साथ रेजोनेट कर सकती है तो चलिए अब तक आपने एक पाइल स्लेक कर लिया होगा आप स्टार्ट करते हैं आपके रेडिंग तो सबसे पहले मैं अपने फेवरिट डेक चाक्रा विस्टम और एकल डेक को यूज करूंगी और पता लगाँगी आपकी एनरजी के बारे में कैसी रहीगी आपकी एनरजी वाव वी हैब सेल्फ वर्थ ओके सेल्फ वर्थ का कार्ड है हम पर सबसे पहले वेरी गुड बहुत ही अच्छा कार्ड आया आपके लिए मेरे चैनल पर जितने भी लोग हैं उन्होंने सेल्फ वर्थ के बारे में तो बहुत अच्छे से सीख लिया है वेरी गुड गाईज यह बहुत इंपॉर्टेन्ट है लाइफ के लिए अपनी वर्थ को पहचानना अपनी सेल्फ वर्थ gé पहचानना और असको उसके लिए मतलब ज़को ना कि foundation का card आपने लिया है foundation and achievements और यहाँ पर self worth का card आया growth का card आया and quest देखिए faith का भी card है आपके लिए bottom of the deck से चलिए यह सारे ही cards मैंने ले लिये हैं अब मैं आपको बताती हूँ क्या है आपके लिए आने वाले साथ दिनों में जी तो यहाँ पर बिल्कुल मैं ऐसा देख रही हूँ कि देखो आपने अपनी self worth के बारे में बहुत कुछ सीखा है और आपको पूरा पूरा faith है कि आगे जो भी आपकी life में होगा बहुत अच्छा होगा और God आपके सारे सपन पूरे करेंगे जो भी आपने इतने टाइम से जो लंबे समय से जो faith आपने रखा हुआ है कि येस जितना भी आप manifest कर रहे हैं जितना भी आपने weight किया है सबर किया है patience रखा है मुझे लगता है आपको उसका reward मिलेगा with the self worth ये चेयर है ना ये आपकी है ये gift आपका है आपक इस अपने पूरे होने वाले है आपकी life में growth होने वाली है growth मिलेगा आपको growth ठीक है कुछ ऐसे लोग हैं जिसके साथ आपको deal करना पर सकता है कुछ ऐसे लोग हैं जिनकी नजर आप पर होगी क्योंकि आप बहुत innocent हैं बहुत ही kind hearted है ठीक है तो ये person आपको manipulate करने की कोशि कर सकते हैं देखो मैं बिल्कुल straight forward बात करती हूं इसमें आपके cousins siblings family भी हो सकती है ठीक है तो बहुत सोस समझ कर ही आगे बढ़े alert रहें ठीक है क्योंकि हमें धोका देने वाले हमारे सबसे करीबी ही होते हैं तो बहुत ही मैं आपको बहुत ही सोस समझ कर आगे बढ़ना step ल वाले को बुरा लग जाएगा तो यह नहीं सोचना है आपको आपको straight forward उनको कहने है अपनी बात ठीक है कि यह गलत है तो गलत है जो चीज गलत है उसको आप accept मत करना उसको आप बिल्कुल भी उनकी अनुसार आप चलना मत ठीक है जो आपके according गलत है तो वो गलत है आप नह कुछ भी हो सकता है कुछ भी parents आपको pressurize कर सकते है friends वगेरा के साथ अगर कुछ ऐसी बात हो जाए वो वो कुछ आपका advantage लेने की कोशिश करें तो आपको इतना strong बनना है कि आप नो कह सको ठीक है और देखिए आपको इस time definitely अपने angels की अपने God की मदद की जरुरत है तो आपको meditation करने की जरुरत है आपको definitely उनसे request करने की जरुरत है उनसे prayer करने की जरुरत है ठीक है वैसे आप बहुत अच्छा कर रहे है अपनी life में लेकिन कुछ challenge में आते होए देख रही हूं आपकी life में जो आपके बहुत करीबी लोग ही है जो challenge create कर रहे है आपकी life में तो उस problem से निकलने के लिए आपको थोड़ा सा meditation, manifestation और God से prayer करने की जरुरत है आपको ऐसा देख रही हूं मैं आपर चलिए ये तो होई आपकी energy क्या हो सकता है आगे आप थोड़ा सा love life के बारे में भी देख लेते हैं वाव divine feminine divine feminine बनना guys आप बहुत अच्छे हैं मुझे energy मिल रही है आप बहुत spiritual person है आप already awakened है आपको पता है सारे चीचों के बारे में आपको आगे क्या करना है आप बहुत अच्छी position पर है very good we have the gardener आपने अपनी दुनिया अपना garden अपनी खुशिया आप इतने capable हैं कि आप खुद create कर सकते हैं आपको विसी की ज़ुरत नहीं है अपने आप पर विश्वास रखो अपने आप पर believe रखो कि yes ये चीज मैं अचीव कर सकता हूं या कर सकती हूं ठीक है life में खुश रहो the sacred woman definitely आप बहुत religious है और बहुत एक devotee person है God में आपका belief बहुत strong है और इसलिए God आपके साथ है हर वक्त हर वक्त साथ है आपके this is beautiful वाव commitment आपकी life में definitely change आएगा शायद कोई आपको आने वाले साथ दिनों में commit कर दे ठीक है जो जिनों के साथ आप अपनी energy बिल्कुल match करते हैं हो सकता है कि वो person आपको commit कर दे आने वाले साथ दिनों में this is beautiful manifestation मैंने क्या कहा था आपको manifest करने की जरूरत है तो अगर आप चाहते हैं कि जिनों से आप प्यार करते हैं देखो आप twin flame connection में हो सकते हो because divine feminine का card यहाँ पर आया है twin flame connection में हो सकते हो higher level of soul में हो सकते हो एक दूसरे के तो अगर इनके साथ commitment चाहिए आपको manifestation करना पड़ेगा आने वाले साथ दिनों के लिए आप manifestation करो उसे continue रखे जब तक यह commitment आपकी नहीं हो जाती और मुझे लगता है जल्दी ही मिल जाएगी अगर आप efforts करते हैं तो ठीक है यह आपके लिए guidance है क्योंकि यहाँ पर दो बार मैंने ऐसे देखा कि आपको manifestation करने की जरुरत है आप अपने soulmate के लिए अपने twin flame के लिए manifest कर सकते हैं और आप कीजिए और देखिए bottom से dating और love का भी card है वाओ आपकी life में love आ रहा है और इसको लेकर आने में सबसे बड़ा रोल आपका है आप manifest करें आप attract करें अपने partner को फिर चाहाँ वो कहीं भी आना दुनिय किसी भी कोने में आप तक पहुंच जाएंगे बहुत ही अच्छे cards है चलिए आप ठड़ा work वगरा भी देख लेते हैं और क्या चीजे हैं आपके लिए आने वाले साथ दिनों में 2 of swords Gemini, Libra and Aquarius 4 of swords Gemini, Libra, Aquarius 5 of swords Gemini, Libra, Aquarius Air sign बहुत स्टॉंग है यहाँ पर King of Vans, Aries, Leo and Sagittarius देखो मुझे लगता है कि जो मैंने आपको बात बताईती ना कि बहुत ही करीबी आपके कुछ खास लोग हैं जो उनके साथ देखो आने वाले साथ दिनों में जग्रे वग्रे हो सकते हैं ठीक है किसी भी बात को लेकर हो सकता है आपके पैरेंट्स आपका कहीं रिष्टात है करवा रहे हैं आपको पसंद नहीं है वो सब चीज है ठीक है ऐसा भी हो सकता है तो इस बात को लेकर लडाई जगड़े हो सकते हैं, भेन भाई के साथ लडाई जगड़े हो सकते हैं, फ्रेंड्स के साथ हो सकते हैं और आपको clarity में नहीं हो आप, तो आप जब clarity में नहीं हो, आपको नहीं पता आपको क्या करना है तो आपको कुछ नहीं करना बस आपको सरेंडर करना है गौड का चीज़े आपके हाथ में नहीं है आपके हाथ से आउट आफ कंट्रोल है जेवल कोई ऐसी नजर बना के रखे हुए है आप पर जिसकी नजर बिल्कुल भी ठीक नहीं है ठीक है ऐसा मैं देख रही हूँ कोई ऐसा परसन है जिसकी नजर है आप पर उसे आपको पाना है बाई हुक और बाई क्रूप लेकिन आप उसके साथ अपनी एनरजी शायद मैच नहीं करते हैं मैं आर्गुमेंट्स होते वे देख रही हूँ कुछ कनफ्लिक्ट बनते हुए देख रही हूँ आपकी लाइफ में आने वाले साथ दिनों में बहुत ही ना सिचुएशन को मैनेज करके चलना पड़ेगा आपको आगे क्योंकि मैं देख रही हूँ आपके सपने कुछ और हैं और कोई और आपको प्रेशराइज कर रहा है ऐसा मैं कुछ देख रही हूँ यहाँ पर एट अफ पेंटिकल्स यू हाफ तो वेरी हार्ड वॉक हाइट वक करते रहो अपने पात से मत हटना जो आपके काम है वो करते रहो बाकी आपको सुरेंडर करके रखना है क्दा फूर्व और बैस्ट करने आपके लिए कोई भी ढились पर आ प्रेव्ण कर दू अपके v मैं कंफिक्ट difficult आ हो इह बार प्रमां है वह हर चीट अच्छी करेंगे, वह कुछ बुरा ही होने देंगे आपके साथ और आपको इस situation में भी खुछ रहने की कोशिश करनी है, बहुत ही काम रहने की कोशिश करनी है बैलन्स में रहने की कोशिश करनी है, seven of swords निकल जाओगे आप इस situation से, दिख रहा है मुझे है definitely आप इस situation से निकलोगे और अपनी लाइफ में फिर आप आगे बढ़गे eight of swords अभी शायद आप बंदा हुआ फील कर रहे हो आप बहुत टेंशन में हो सकते हो अभी don't worry जो भी situation में आप stuck हो उस situation से निकलते हुए आप मुझे दिख रहे हो with the seven of swords आप निकल जाओगे situation से ठीक है चलिए अभी मैं आपके लिए कुछ guidance देख लेती हूँ guidance क्या रही है आपके लिए बाती तो आपके career में growth होगा ही आपको बस अपने काम करते रहना है रुखना नहीं है आपको magician and the mirror number 53 manifest करते रहो अच्छे से guys meditation करते रहो आपको सारे answer मिलेंगे आपके जो भी आपको जानना है door to romance romance तो आ रहा है आपके life में आपके soulmate आपके higher level of soulmate और twin flame आ रहे हैं सब कुछ अच्छा होगा attachment देखो उनको आपके साथ attachment है आपके soulmate आपके twin flame आपके पास आके ही रहेंगे बहुत खुशी हो रहे है मुझे कि आपके life में आपके soulmate आ रहे हैं आपके twin आ रहे हैं वाओ वी हाव इंग यांग कार्ड वाओ आ रहे हैं definitely आ रहे हैं रोमेंस आ रहा है और देखो एक कार्ड आ गया है आपर patience का patience रख लो दहरी रख लो God सब कुछ अच्छा करेंगे अब कुछ अच्छा करेंगे angel of balance मैंने क्या कहा था आप balance में बना कर चलना आने वाले साथ दिन आपके लिए थोड़े से टफ हैं इसी आने वाले साथ दिन में आपको manifest करना है और मुझे मैं आपके soulmate और आपके twin flame को आपकी life में एंटर करते हुए देख रही हूं ठीक है यह बहुत अच्छी बात है गाइस और definitely आपके partner आपके life में आएंगे और जिसको जाना है जिसके साथ आपकी energy match नहीं करती है तो definitely वह person जाएगा आपकी life से चलिए अभी angel answers जानते है angel क्या कहेंगे आपको क्या guide देंगे चलिए एक answer आगया है abundance abundance मिलेगा आपको और देखते हैं एक और सार आगया you are ready आप तो ready है and a year from now a year from now you are ready let me take one this situation will improve देखो हो सकता है कि एक साल से डेट साल से दो साल से आप बहुत परिशान है और देखो improving health का भी काड़ा है आपकी health भी improve हो जाएगी अगर आपको health issues है आपकी जो भी situation है वो बिल्कुल improve हो जाएगी ठीक है इसमें थोड़ा सा time लगए कि patience का भी काड़ा है आप बहुत हद तक ready है आपको abundance मिलना शुरू हो गया है आपके work में balance में रहना है आपको ठीक है तो guys यह है आपके reading I hope कि आपके साथ resonate हुई हो आपको पसंद आई हो अगर reading resonate हुई है तो comment section में बताइगे channel पढ़ना है तो subscribe कर दीजे वीडियो को like कर दीजे अभी के लिए बस इतना है guys bye take care hello everybody चुदोने भी चूज कि है material and spiritual prosperity चले देख लेते हैं आने वाले साथ दिन आपके life में कैसे जाएंगे कैसा आप feel करेंगे क्या good news क्या surprises blessings आपको मिलेगी ऐसी कौन सी चीजे हैं जो आपको ignore करनी है और क्या चीजे आपको follow करनी की ज़रत है तो जो भी reading में आएगा मैं आपको सारा बताऊंगे चले स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मैं आपकी energy check करना चाहूंगी कैसी energy में रहोगे आप फिर हम दूसरी बातों पर reading करेंगे गी क 안पक्राइज द्ट चाहिन आपक्राइजक कर क हाथ प्रयं कारऑải कारणगे च्क्राणी करेंगे प्रचियोड कि कार लागे मैं रातों आपक्राण blijजग प्रचियव्पर बातों नो Jug करेंगे प्रो Björ만 करेख करूबे वोकहोलिक, वी हैब सोलमेट, वाओ, एक काड़ा लेना है, रिलीस, और बॉटम से आया है जोई, ओके, चलिए मैं आपको बताती हूँ, देखिए सबसे पहली बात है, आप किसी चीज को लेकर बहुत पैशनेट है, आप बहुत वोकहोलिक हैं, और या आप जो आने वाले साथ दिन हैं आप उसमें बहुत काम करने वाले हैं, हो सकता है बहुत सारी पैशनेट परसन हैं, जिसके बहुत सारे गोल्स हैं, आप टीचर हो सकते हैं, आप एक बिजनस मेन हो सकते हैं, आप एक मोटिवेटर भी हो सकते हैं, जो लोगों को आपके जो भी past experience रहे हैं लव में वो कुछ खास नहीं रहे हैं और definitely आपको उनको release करने की जुरूरत है हो सकता है आप अकेले में आज भी रोते हैं रोते हैं इस तरह से मुझे दिख रहा है यहां पर और आपको definitely देखो जो चीज हो गई है लाइफ में जो चला गया है तो उसको उसको ना भूलने की कोशिश करनी चाहिए उसको let go करने की कोशिश करनी चाहिए यह नहीं कि आप उ इतनी जो कीमति आपकी life है उसको आप enjoy कर सकते हैं उसके साथ आप मतलब अपनी life में आप happy रहना सीखो self love करो यह चीज आपको करने की ज़रत है मुझे लगता आपको बहुत insecurities हैं कि पतानी life में क्या होगा क्या नहीं होगा work में आप अच्छा कर रहे हो definitely लेकिन आपको insecurities ना रख करना अपने आपसे प्यार करना सीख लो अपने आपसे अपनी self worth को समझना सीख लो ठीक है इतना करते हो अपनी life में खुश रहने की कोशिश करते हो तो मैं आपकी life में आपके soulmate को ही आते हुए देख रहे हूं soulmate connection आप feel करते हो किसी के साथ और आपको definitely आपके soul authorities बहुत होती है कि like पता नहीं यह चीज मेरी पूरी हो पाईगी या नहीं ऐसा मेरे को success मिलेगी या नहीं चीज के past को लेकर भी आप अमी तक बैठे हुए हो रो रहे हो अकेले में खुशियां ही नहीं आपकी life में आप बिल्कुल खुश रहने की कोशिश ही नहीं कर रहे ह रोते हो आप तो यह चीज नहीं कर लिया आपको अपको अपनी life में बिल्कुल खुश रहने की कोशिश करनी है और positive रहने की कोशिश करनी है चलिए अभी मैं हाँ से थोड़ा love life के बारे में देखते हूं आगे क्या होगा आने वाले साथ दिलों में surrender pity देखिए आपको अपनी love life ना नसीब पर छोड़नी है नसीब आपको कहां कब किस से मिला दे आपको भी नहीं पता क्योंकि मैं आपके life में एक bright sun आते हुए देख रहे हूं sexual freedom क्योंकि आप बिल्कुल पेइन में हैं रोते हैं तो यह कार तो आना ही था बांडरेइस वाटन देख से आए reparenting yourself देखो आपको definitely अपने खुद में change लेकर आने की जरूरत है सबसे पहली बात तो क्योंकि आप बहुत जादा distorted feminine की तरह behave कर रहे है इट मीन्स आपके life में सब कुछ मैसी सा हो गया है आप कुछ भी life को enjoy नहीं कर रहे हो आगे देख ही नहीं रहे हो sun की तरफ ठीक है तो आपको बिल्कुल नसीब पर छोड़ना है का मतलब है कि जैसे जैसे time आपका बीतेगा और आप अपनी life में आगे बढ़ेंगे आपके लिए धेरो blessings है ठीक है लेकिन उनको accept करने के लिए ready भी होना पड़ेगा तो past को release कर दो और अपने आप में change लेकर आने की कोशिश करो reparent करो खुद को ठीक है जो लोग आपके लि नेगेटिव है उनके लिए अपने around boundaries बना लो healthy boundaries ठीक है और हो सकता है कि तब जाके आप अपने soulmate को attract करो ठीक है आपको definitely इनके साथ अच्छा लगेगा और एक freedom feel होगी मुझे पता है आपको अपने soulmate से मिलना है आपको अपने twin flame से मिलना है लेकिन उनसे तब तक नहीं मिल कर रहे हो आप खुश नहीं हो अपने life में तब तक God नहीं मिलेंगे आपको इनसे जब तक आप distorted family हो तब तक तो कुछ नहीं हो सतना आपको चेंज लेकर आना पड़ेगा अपनी life में चली अभी अभी tarot से कुछ देखते हैं work में क्या हो रहा है आपकी life में Wow we have lovers Gemini we have Ace of Souls Gemini Libra and Aquarius we have page of cups Cancer Scorpion Pisces पर दो पर पर लिए तो देखो तो देखो मेरे को तो बिल्कुल अशा दिख़ाए कि अगर आप रिलीस करते हैं अपने सारे पेन को सौरो को जो भी आप अपने अंदर लेकर बैठे हो नहीं नहीं दुख दर्द तो आपकी तो लाइफ में नहीं शुरुवात होने वाली है एक न्यू बिगिनिक आपकी लाइफ में होगी अगर आप रेड़ी होते हो एक न्यू चैप्टर के लिए अपनी लाइफ में मैं ऐसा ही देख रही हूँ यहाँ आपके लिए बस आपको न को आते हुए देख रही हूं जज्मेंट होते हुए देख रही हूं आपके लाइफ में तो गाइस बिल्कुल रेडी हो जाओ ठीक है इस एनर्जी से बाहर आजाओ विद फाइफ पाइफ काप की एनर्जी से बाहर आजाओ मैं देख रही हूं आपके लाइफ में आपके सोल म आपके divine counterpart आजाए चेंज के लिए रेडी हो जाओ खुश रहने की कोशिश करो क्योंकि मुझे लगता है आपके साथ आपकी लाइफ में नई शुरुवात होने वाली है आपको क्वीन आफ पैंटिकल की तरह बहेव करना है लाइक अपने गोल्स पर अमिशन पर फोकस करना है अपनी लाइफ में आगे बढ़ना है अपने इंट्यूशन को सुनना है आपके इंट्यूशन आपको कैसे गाइड कर रहे हैं क्या बता रहे हैं आपको ठीक है क्योंकि डेफिनेटली मैं आपकी लाइफ में इंप्रूव्मेंट्स होते हुए देख रही हूं तो वह नहीं इसको पाने के लिए आपको एफर्ट्स करने पड़ेंगे बिना एफर्ट्स किये कुछ नहीं हो सकता कोई चेंज नहीं आ सकता आपकी लाइफ में यह बात आप समझ लो बहुत अच्छे से चली अभी मैं आपके लिए कुछ गाइडन्स निकाल लेती हूं गौड आपको क् क्या बताएंगे देख लेते हैं क्या गाइड करेंगे आपको क्या बताएंगे देख लेते हैं वाव कॉर्नकॉपिया नमबर 11 डेफिनेटली यह फ्रूट्फुल रिजल्ट ही मिलेगा आपको अगर आप चेंज लेकर आने की कोशिश करते हैं तो वीग फिफ चाकरा आपके इन एंगो आपके साथ था आपके साथ हैं आपको सब्सक्राइंचल माइकल अपके साथ रहे हैं आपको फितली बहुत सपॉट इन Sounds आपके साथ हैं और आपको टेंशन लेनी के ज़रत नहीं है बस आपको एक्षन लेनी के ज़रत है The Temple Path and Angel of Love देखो जो भी मैनिफेस्ट करोगे जो भी दुआएं मांगोगे वो सारी God सुनेंगे क्योंकि Temple Path का काड आया है आप जो भी मैनिफेस्ट करोगे भगवान तक आपकी आवास जाएगी God तक पहुंच रही है आपकी सारी आवासे Angel of Love है आपके साथ जो कि आपकी लाइफ में लव भेजेंगे Third chakra Archangel Cameo Archangel देखो आपके साथ कितने सारे Archangel है Bottom से काड आया है Patience का Patience रख लो थोड़ा सा चीजे टर्न हो जाएंगी बहुत अच्छी तरीके से है हर चीज हो जाएगे आपकी लाइफ में अगर आप रेडी होते हैं तो ठीक है क्योंकि Angel of Love आपके साथ है जो कि आपकी लाइफ में लव भेजेंगे Archangel Gabriel, Archangel Michael, Archangel Camille आपके साथ है आपकी सारी दुआइं कबूल हो रही है सुनी जा रही है God के लिए और God भी आपको कह रहे हैं कि Cornacopya means यह abundance, यह fruitful result सिर्फ और सिर्फ आपका होगा अगर आप change के लिए ready होते हैं तो बहुत ही अच्छे कार्ड आए हैं आपके लिए चलिए मैं कुछ कार्ड अब मैं यहां से इंजल आंसर देख रहे हूँ नहीं, इंजल आंसर से पहले मैं एडवाइज लेना चाहूंगी God आपको क्या एडवाइज देंगे Meditate and Contemplate Meditation कीजे आप भी और Contemplate कीजे थोड़ा and have faith in your dreams अपने dreams पर बिल्कुल faith रखिए हर चीज possible है and Aphraic Climax Approaches कुछ तो अप्रोच करना पड़ेगा आपको ऐसे ही नहीं कि सब कुछ बस हो जाएगा आपने मांगा और आपको मिल गया आपको action लेना पड़ेगा आपको meditation करना पड़ेगा आपको खुछ रहने की कोशिच करनी पड़ेगी आगे बढ़ना पड़ेगा लाइफ में positivity के साथ येस येस है आपके लिए आंसर और देखते हैं गाइस के आता है एंजल कहले हैं बिल्कुल येस है no need to worry आपको चिंता करने की भी ज़रूरत नहीं है आपको टेंशन लेने की भी ज़रूरत नहीं है ट्रस्ट करो बस इन पर अपना ट्रस्ट बनाए रखो हर चीज पॉसिबल है हर चीज पूरी हो जाएगी perfect timing थोड़ा साना timing patience रखो perfect timing पर हर चीज मिलेगी आपको जो भी आप चाते हैं big happy changes आपकी life में आएगे wow and meditation brings answer meditation तो करने की ज़रूरत है आपको अपने इंजल से पूछने की ज़रूरत है meditation में आप meditation कीजए आपको बहुत अच्छा फील होगा clarity मिलेगी आपके साथ already archangels हैं जो कि आपके साथ connect हैं वो भी आपको कुछ न कुछ guide करेंगे hints देंगे ठीक है आपकी life में आने वाले साथ दिनों में आपको ये कोशिश करनी है कि आप किस तरीके से अपने past से बहार आएंगे और present के लिए ready हो जाएंगे present में जीएंगे और future में आने वाली abundance के लिए ready हो जाएंगे ये चीज आपको करने की ज़रुत है और आपको बिल्कुल भी tension करने की ज़रुत नहीं है आपको अपना काम करना है perfect timing का wait करना है अपना काम करते करते सर्फ ये किए distorted feminine की energy से बहर आना है आपको आने वाले साथ दिनों में बहुत कोशिश करनी है कि आप distorted feminine की energy से बहर आकर divine feminine की तरह behave करें ये है आपकी life का purpose इस time क्योंकि अगर आप पुराने time में जी होगे तो definitely कुछ भी turn नहीं होगा कुछ भी change नहीं होगा तो guys I hope कि ये reading आपके साथ resonate हुई होगी आपको पसंद आई होगी अगर reading आपके साथ resonate हुई है तो मुझे comment section में बताईए चैनल पर अगर आप नहीं है तो subscribe कर दीजिए वीडियो को like कर दीजिए अभी के लिए बस इतना ही guys bye take care